क्या बिहार में भी yogi adityanath का जादू चलने लगा है? ऐसा हम इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में विधानसभा जो चुनाव हो रहे हैं, इसके ठीक पहले yogi adityanath ने सभी माफियाओं के अवैध ठिकानों पर बुलडोजर चलवाया था, सभी अवैध ठिकानों को अपने कब्जे में किया था। ठीक उसी तरह बिहार में भी उस नियम को लागू करने जा रहे हैं बिहार सरकार। यानी कि बिहार में भी अब जो आ, माफिया जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में थे, उनके सभी अवैध तरीके से जो वो ठिकाने बनाए थे, अवैध तरीके से मकान बनाए थे, उनके ठिकानों पर जिस तरीके से yogi adityanath ने बुलडोजर चलवाया, उसी तरीके से अब बिहार में भी अवैध तरीके से बनाए गए मकानों पर, अवैध तरीके से बनाए गए बहुमंजिला मकानों पर बुलडोजर चलाने की तैयारी हो रही है। ऐसे में क्या है पूरी खबर, ये हम आपको बताएंगे, लेकिन उसके पहले नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मैं आपके साथ वंदना, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ।
यात्रीगण कृपया ध्यान दें, अब भारत में कहीं भी ट्रेन में बैठे बैठे आप अपने मन पसंदीदा रेस्टोरेंट से खाना ऑर्डर कर सकते हैं और अपनी यात्रा को जायकेदार बना सकते हैं। यात्रा में खाना ऑर्डर करने के लिए अभी डाउनलोड करें rail restro app Play Store या एप्पल स्टोर पर।
जी हां, खबर आज बिहार के विधानसभा सत्र से निकलकर सामने आई है, जहां पर एक सी पी I am के विधायक ने एक ऐसे मुद्दे को वहां सामने रखा, जिसके बाद ये फैसला लिया गया है कि अब बिहार में भी बुलडोजर चलाया जाएगा, और वो भी उनके अवैध ठिकानों पर जिन्होंने अवैध तरीके से मकान बनाया है। क्योंकि ऐसे कई मामले सामने आते हैं जहां गरीबों का हक छीनकर जो बड़े बड़े अधिकारी होते हैं, बड़े बड़े लोग होते हैं, वो अपना मकान तैयार करते हैं। अपने दो तीन मकान होने के बावजूद भी उनको शांति नहीं मिलती और वो गरीबों का हक छीनने में लग जाते हैं। और वो सिर्फ अकेले नहीं बल्कि ऐसे कई मामले सामने आए हैं जहां वो जिस इलाके में ये अवैध तरीके से मकान बनाने की तैयारी कर रहे होते हैं, वहां के जो थाना अध्यक्ष होते हैं, जो वहां की आसपास की प्रशासन होती है, उनसे मिली भगत के साथ वो अवैध तरीके से बहुमंजिला मकान बनाते हैं और कोई प्रशासन भी कुछ नहीं कर पाती है, क्योंकि वो बड़े लोग होते हैं, पैसे की आड़ में वो कुछ भी कर जाते हैं। ऐसे में जो गरीब लोग होते हैं वो पहले से ही बेघर होते हैं, लेकिन जिस जमीन पे वो छोटे से झोपड़ी में रह रहे होते हैं उसको ये बड़े अधिकारी मिलकर उन लोगों को वहां से हटा देते हैं और अपने बहुमंजिला मकान वहां पे तैयार कर लेते हैं। तो अब ऐसे सभी लोगों के लिए, सभी भ्रष्ट अधिकारियों के लिए बिहार सरकार एक नया नियम निकालने जा रही है जिसमें वो बुलडोजर चलाएगी। जी हाँ, जिस तरीके से yogi adityanath ने उत्तर प्रदेश में, जो कि अभी विधानसभा चुनाव चल रहा है, जो कि दस फरवरी से शुरू हुआ है और सात मार्च तक जारी रहेगा, जिसका नतीजा तो दस मार्च को आ जाएगा, लेकिन उसके पहले विधानसभा चुनाव के पहले जिस तरीके से yogi adityanath ने चुनाव की रणनीति बनाई थी, उसमें ये भी रणनीति शामिल की थी कि वहां के जो भी आ, माफिया माफिया हैं उनके सभी अवैध तरीके से बनाए गए मकानों को या फिर जो उनकी अवैध जमीन है उन पर yogi adityanath buldozer चलाएगी। और ऐसा हुआ भी। अगर हम बात कई ऐसे पच्चीस माफियाओं के जो ठिकाने हैं जो अवैध तरीके से मकान बनाए गए थे उस पर बुलडोजर चलाए भी गए, उनकी जमीनों को yogi adityanath ने अपने कब्जे में भी किया। और खासकर अगर हम बात मुख्तार अंसारी जैसे माफिया की करें तो मुख्तार अंसारी के भी कई ठिकानों पर छापेमारी की गई, उनके कई अवैध जमीन भी हथियाए गए। और साथ ही yogi adityanath ने जो जमीन हथियाया था, जमीन को अपने कब्जे में किया था, उसको लेकर भी yogi adityanath ने यह ऐलान किया था कि जो गरीब तबके लोग हैं यूपी में, उनको वो जो माफियाओं के अवैध तरीके से मकान को या फिर जमीन को yogi adityanath ने अपने कब्जे में किया है, उस पे उन गरीबों के लिए फ्लैट बनाए जाएंगे। खैर ये कब बनके तैयार होंगे इसकी पुष्टि हम नहीं करते हैं, लेकिन ठीक है, yogi adityanath के स्टाइल में अब बिहार सरकार भी जो अवैध तरीके से मकान बनाए जाते हैं, गरीबों का हक छीनकर उनके जमीन पर मकान तैयार किए जाते हैं, इसको लेकर भी तैयारी शुरू कर चुकी है। ऐसे में अब वो भी अवैध तरीके से जो भी मकान बनाए जाएंगे, जो भी मकान बने हैं, उस पर बुलडोजर चलाएगी और उसको अपने कब्जे में लेगी। हम आपको बता दें कि इस मामले की शुरुआत तब हुई जब बिहार में विधानसभा जो सत्र चल रहा है, जिसका आज चौथा दिन था, उस दौरान बिहार के खगड़िया जिले के सी पी I am विधायक ने एक मामले की सुनवाई के दौरान उस वहां पे सरकार से ये आग्रह किया कि उनके जिले में यानी कि खगड़िया जिले में गरीबों के जमीन पर कुछ असामाजिक तत्वों ने अपने बहुमंजिला मकान तैयार कर लिया है। और इतना ही नहीं बल्कि उनके साथ वहां के प्रशासन, वहां के पुलिस अधिकारी भी मिले हुए हैं। ऐसे में सी पी I am विधायक ने वहां के भूमि सुधार मंत्री जो कि रामसूरत राय हैं, उनसे ये आग्रह किया कि ऐसे जो भी लोग हैं, असामाजिक तत्व हैं, उन पर कड़ी कार्रवाई की जाए। और जब ऐसा सी पी I am के विधायक जो कि खगड़िया जिले से आते हैं, उन्होंने ऐसा जब आग्रह किया, उनके साथ साथ और भी विधायकों ने आवाज उठानी शुरू की। वो भी अपनी मांगों पे अड़े रहे कि हमें अब कड़ी कार्रवाई चाहिए। सबके जिले में ऐसे कई मामले सामने आते हैं जहां गरीब तबके लोगों के जमीन को छीन कर वहां पे उनके जमीन को हथिया कर जो बड़े अधिकारी होते हैं, जो वरिष्ठ अधिकारी होते हैं, वो अपनी बहुमंजिला मकान तैयार कर लेते हैं और ना ही वहां की प्रशासन कुछ कर पाती है। तो गरीब तबके लोगों की बात करना दूर की बात है। ऐसे में जो भूमि सुधार मंत्री यानी कि रामसूरत राय हैं, वो सारे विधायकों की मांग को लेकर परेशान हो जाते हैं और एकदम गुस्से के लफ्ज लफ्ज में वो गुस्से तरी गुस्से में आकर ये ऐलान कर बैठते हैं कि अब बिहार में भी जो भी असामाजिक तत्व हैं, जो भी बड़े अधिकारी हो या फिर असामाजिक तत्व, वो अगर ऐसे कार्य करेंगे या फिर अभी तक उन्होंने एक मंजिला या फिर दो मंजिला या कई मंजिला मकान बनाया हो, सबको अब बुलडोजर से ध्वस्त किया जाएगा। ऐसे में ये विधानसभा सत्र से निकलकर खबर सामने आई है। खैर इस पर देखना होगा कि ये बात कितनी सच होती है, क्योंकि yogi adityanath ने तो विधानसभा चुनाव के पहले यूपी में बुलडोजर चलवा दिया, माफियाओं के जो अवैध तरीके से बनाए गए मकान थे उनको तो ध्वस्त करा दिया, अपने कब्जे में ले लिया, लेकिन बिहार सरकार किस तरीके से अपने द्वारा नियम को जो जो वो लागू करती है उसको किस तरीके से वो पूरा करती है, ये देखने वाली बात होगी। ऐसे में आगे और भी कुछ नए अपडेट्स आएंगे इस मामले पे, वो भी हम आपको जरूर बताएंगे। फिलहाल के लिए हमें दीजिए इजाजत और देखते रहे जनता जंक्शन। धन्यवाद।